Hello listeners, welcome to our channel The Autring पर। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। और तो और अन्य सभी मनोरंजन खबरें, बॉलीवुड से रिलेटेड खबरें सुनने के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। तो बिना टाइम गंवाए मैं इस वीडियो को शुरू करती हूँ और आज आपको the love couple अर्जुन कपूर और मलाइका अरोरा के बारे में बताना चाहती हूँ कि क्या है इनकी केमिस्ट्री, कैसे हैं ये एक साथ, क्या हुआ है इनकी लाइफ में और क्या चल रहा है। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को, एंड तक ज़रूर देखिएगा। अर्जुन कपूर और मलाइका अरोरा शुरू से ही चर्चा में बने रहते हैं। मलाइका और अर्जुन खूब अटेंशन ग्रैब करते हैं, चाहे वो मीडिया की हो, फैमिली की हो या वो फ्रेंड्स के बीच में हो। हालाँकि ये है कि ये दोनों कपल सबसे ज़्यादा ट्रोल होने वाला कपल है बॉलीवुड इंडस्ट्री में। रीज़न तो हम सभी जानते हैं, अर्जुन कपूर मलाइका अरोरा से 12 साल छोटे हैं और मलाइका अरोरा का तलाक हो चुका है, वह एक लड़के की माँ है। इसी कारण की वजह से ये कपल सबसे ज़्यादा ट्रोल हो होता रहता है। अर्जुन कपूर और मलाइका को हम सभी एक साथ पार्टीज में देखते हैं, हैंग आउट करते देखते हैं और ना जाने कहाँ कहाँ। अर्जुन कपूर ने अपने एक इंटरव्यू के दौरान ये खुलासा किया है कि वह मलाइका अरोरा से जल्द ही शादी करेंगे और वह शादी की न्यूज़ भी हम सभी को बताएंगे। और उन्होंने ये भी बताया है कि वह मलाइका अरोरा से कितना प्यार करते हैं। उन्होंने अपने प्यार को खुलकर मीडिया के सामने बताया है। उन दोनों को मीडिया के ट्रोल से कोई फर्क नहीं पड़ता है। उन्होंने ये अपने एक इंटरव्यू के दौरान बोला है और उन्होंने ये भी कहा है कि वो कुछ गलत नहीं कर रहे हैं। उन्होंने अपने इंटरव्यू के दौरान एक क्वेश्चन में आंसर देते हुए बोला कि उन्होंने अपने रिलेशन को पब्लिकली क्यों कर दिया, तो उन्होंने ये जवाब दिया कि वह कुछ गलत नहीं कर रहे हैं और सोशल मीडिया ने भी उनके रिलेशनशिप को एक डिग्निटी दी, एक उनको सपोर्ट दिया, इसीलिए उन्होंने अपने रिलेशनशिप को छुपाया नहीं। 2018 में अर्जुन कपूर और मलाइका अरोरा ने ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दी थी। मलाइका ने अपने सोशल हैंडल पर अर्जुन कपूर के बर्थडे वाले दिन एक पोस्ट करके ये अनाउंसमेंट कर दी थी कि वह दोनों रिलेशनशिप में हैं और उन्होंने ये भी बताया था कि वह लॉकडाउन में एक दूसरे के साथ ही रहे थे। वह दोनों पार्टीज में एक साथ एक दूसरे को कंपनी देते हुए दिखाई भी देते हैं।
बीच में उनकी ब्रेकअप की खबरें भी सुर्खियां में बटोर रही थीं, लेकिन अर्जुन कपूर ने अपने सोशल हैंडल पर एक फ़ोटो अपलोड करके, जो कि एक मिरर सेल्फी थी, सारी वाली खबरों पर चुप्पी तान दी थी। और ऐसे ही ये दोनों कपल खुशहाल जीवन बिताते हैं। और उन्होंने ये भी बताया है कि जब उन्होंने अपनी रिलेशनशिप की खबरें नहीं छुपाई तो वे अपनी शादी की भी खबरें नहीं छुपाएंगे और हम सभी को बहुत ही जल्दी एक गुड न्यूज़ देंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। बने रहिए हमारे चैनल The Autring पर। धन्यवाद आप सभी का।